Bihar में nitish kumar के तूफान को रोकने के लिए Chirag Paswan सामने आ गए हैं। Delhi में Amit shah से मीटिंग करने के बाद Chirag Paswan ने एक बहुत बड़ी घोषणा कर दी है। नमस्कार, ये खबर आप Ulta Chasma uc पर देख रहे हैं। दोस्तों, nitish kumar और Chirag Paswan का राजनीतिक समीकरण किसी से छुपा नहीं है। एक तरफ पलटू राम कहे जा रहे nitish kumar हैं, जो अपने फायदे के लिए किसी से भी कभी भी, अ, किसी भी पार्टी को बीच मझधार में छोड़ देते हैं, तो दूसरी तरफ Chirag Paswan हैं जो हमेशा बड़े ही शातिर तरीके से अपना राजनीतिक खेल खेलते हैं, हर दांव बड़े ही सोच समझ कर चलते हैं। ऐसे में Bihar की गर्माहट के बीच Chirag Paswan ने आने वाले चुनाव में एलजेपी रामविलास दल के लिए वाजिब जगह को लेकर केंद्रीय मंत्री Amit shah और BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की है। इस मुलाकात के बाद जो बात निकलकर सामने आ रही है उसके हिसाब से अगर माने तो चिराग BJP और Nitish का खेल बिगाड़ सकते हैं। दोस्तों, सूत्रों के हवाले से खबर है कि दोनों नेताओं से हुई चिराग की मुलाकात में उन्होंने Nitish के साथ सरकार बनाने के लिए सरकार के सामने दो शर्तें रखी हैं। एलजेपी रामविलास के सूत्रों के हवाले से खबर है कि चिराग चाहते हैं, जो उनकी पहली शर्त है वो ये है कि Bihar में एनडीए सरकार बने तो एक कॉमन मिनिमल प्रोग्राम बने, उसके आधार पर ही सरकार चले, न केवल CM nitish kumar के साथ निश्चय योजना के आधार पर सरकार चले, बल्कि इसमें Bihar फर्स्ट बिहारी फर्स्ट एजेंडे को भी सरकार के मैनिफेस्टो में शामिल किया जाए। वहीं चिराग का ये भी मानना है, उनकी ये भी मांग है कि सात निश्चय योजना केवल जेडीयू और महागठबंधन का एजेंडा है, इसीलिए नए सिरे से सरकार चलाने का कॉमन मिनिमम, अ, प्रोग्राम बने। वहीं CM Nitish के साथ एक प्लेटफॉर्म पर आने को लेकर भी चिराग ने स्पष्ट कर दिया है कि उन्हें पर्सनली nitish kumar या फिर जेडीयू से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन चिराग नीतियों से समझौता बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अगर CM nitish kumar रिजिड नहीं हुए तो एक प्लेटफॉर्म पर आने में दिक्कत हो सकती है। दोस्तों, चिराग चाहते हैं कि उनके कोटे की सीट उन्हें लोकसभा चुनाव में मिले। चिराग ने साफ कर दिया है कि BJP, अ, जिनको एनडीए में लाना चाहती है लाए, लेकिन उनकी सीटों की संख्या में बिल्कुल कमी ना हो। अगर चिराग की लोकसभा सीटों में कमी की गई तो वो Nitish के साथ सरकार बनाने के लिए तैयार बिल्कुल भी नहीं होंगे। उनकी बात नहीं मानी गई तो फिर विधानसभा चुनाव 2022 की तरह ही इस बार के लोकसभा चुनाव में भी जेडीयू जिन 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी वहां लोजपा अपने उम्मीदवार उतार सकती है। साथ ही 6 अन्य सीटों पर भी लोजपा उम्मीदवार उतारेगी। इस प्रकार कुल 23 सीटों पर लोजपा चुनाव लड़ सकती है। चिराग ने इसी तरह विधानसभा चुनाव 2020 में उन सभी विधानसभा सीटों पर उम्मीदवार उतारे थे जहां जेडीयू के उम्मीदवार थे। इससे जेडीयू को बड़ा झटका भी लगा था।
दोस्तों, जिस हिसाब से चिराग ने Amit shah के सामने अपनी शर्तें रखी हैं, उस हिसाब से ऐसा ही लग रहा है कि चिराग Bihar की राजनीति में अलग ही खेल करने वाले हैं। वैसे आपको क्या लगता है, Chirag Paswan की ये जो नई मांगे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई मुसीबत खड़ी कर सकती हैं? हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप Ulta Chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।